हेलो दोस्तो स्वागत है आपका हमारे चैनल बायोवेदिक्स में और आज हम लाए हैं आपके लिए एक और बेहत जरूरी वीडियो जिसमें हम बात करेंगे दोस्तो डाइबिटीज के मरीजों के लिए चाय पीने से जोड़ी कुछ खास जानकारी की जी हाँ दोस्तो डाइबिटीज के मरीजों के लिए बिना चीनी की चाय भी नुकसान दे हो सकती है और उसी के बारे में आज हम डीटेल में जानकारी देंगे आपको और आपको बताएंगे कि डाइबिटीज में कौन सी चाय फाइदेमंद है दोस्तो आज दी जाने वाली जानकारी अगर आपको पसंद आती है तो प्लीज हमें लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा तो आईए शुरू करते हैं वीडियो और मैं आपको बताऊं ठंड के दिनों में चाय सभी को अच्छी लगती है वैसे तो लेकिन अगर आपको डाइबिटीस है दोस्तो और आप फीकी चाय पीते हैं तो आप ये ना समझें के फीकी चाय पीने से आपका ब्लड शुगर लेवल नहीं बढ़ेगा जी हां दोस्तो आप समझ ये कि अगर आप फीकी चाय दिन में कई बार पीते हैं तो इससे भी आपका blood sugar level बढ़ सकता है और आज हम आपको फीकी चाय पीने के नुकसान के बारे में ही बताने वाले हैं और दोस्तो आज हम आपको ये भी बताएंगे के बिना चीनी की चाय पीने से blood sugar level बढ़ता क्यों है दरसल दोस्तो चाय में दूद के अलावा कई ऐसे तत्वों मौझूद होते हैं जो diabetes के मरीजों के लिए हानिकारक होते हैं और अगर आपको diabetes है तो आपको चाय का सेवन तो avoid करना ही चाहिए दोस्तो चाय कम पीनी चाहिए और ये भी ध्यान रखना चाहिए कि एक चाय से दूसरी चाय के बीच में कम से कम दो घंटे का gap तो हो चाहे आप फी की चाय ही पीए लेकिन इतना gap बेहर जरूर ही तो दोस्तो जानते हैं कि कैसे नुकसान करती है चाय तो सबसे पहली बात है कि आप जब दूद वाली फी की चाय पीते हैं यानि full fat milk से बनी हुई चाय तो आप समझे कि full fat milk अपने आप में sugar level बढ़ाने के लिए काफी है दोस्तो हम ये भी समझते हैं कि अगर diabetes में फी की चाय पी रहे हैं तो कितनी भी पी सकते हैं लेकिन ये भात भी ठीक नहीं है क्योंकि आप जितनी जादा बार चाय पीएंगे उतनी जादा बार ही दूद भी आपके शेरीर के भीतर जाएगा और वो निश्यत रुप से आपकी blood sugar level बढ़ाएगा तो दूद वाली चाय भी पीना आपके लिए ठीक नहीं है एक आध बार पी सकते हैं फिर दोस्तो दूसरा नुकसान है कि चाय से iron absorb नहीं होता आपके शरीर में जी हाँ दोस्तो चाय में tannin और polyphenol नाम के तत्व मौझूद हैं जो शरीर में iron को पूरी तरह से absorb नहीं होने देते और जब iron absorb नहीं होगा तो इसका असर कहीं न कहीं सीधे तोर पर आपके blood पर पड़ेगा और इससे आपके भीतर हीमोगलोबिन की मातरा घट सकती है और स्वास्ते संबंधी अन्य नुकसान भी हो सकती है तो ध्यान दीजिए दोस्तों फिर आगे बात करें तो कुछ लोगों का मानना होता है कि diabetes में गुड की चाय आसानी से पी जा सकती है और ये नुकसान नहीं करती लेकिन वास्त्रिकता यह है दोस्तों कि डाइबिटीज में गुड की चाय भी उतना ही नुकसान करती है जितना चीनी की चाय तो गुड की चाय का सेवन तो बिल्कुल ना करें हाँ यह अलग बात है कि गुड अपने आप में एक पोशक तत्वों से भरपूर फूड आइटम है जिसको आप खा सकते हैं लेकिन डाइबिटीज में अगर आप गुड खाना चाते हैं तो बहुत ही सीमित मातरा में खाये एक आद बार आप चाय पी सकते हैं लेकिन इसकी रेगुलर चाय आप बिल्कुल ना पीजिए ये भी नुकसान देगी फिर दोस्तो एक और बात होती है कि सरदियों में जो लोग डाइबिटीज के शिकार होते हैं वो फीकी चाय दिन भर में कई बार पी लेते हैं जिसकी वज़े से भी उनका ब्लड सुगर लेवल बढ़ जाता है दोस्तो इसकी वज़े से हीमोगलोबिन भी कम हो सकता है मैंने पहले ही बताया और अगर आप ठंड के दिनों में ज़्यादा चाय पिएंगे तो कहीं न कहीं दवा की खुराक लेने के बाद भी ब्लड सुगर लेवल बढ़ेगा यानि आप ट्रीट्मेंट के बाद भी ब्लड सुगर लेवल को कंट्रोल नहीं कर पाएंगे तो दोस्तो अब सवाल यह उठता है कि आपको चाय पीनी कौन सी है तो हम आपको बता रहे हैं आप समझ ये कि डाइबिटीस के मरीजों को हरवल चाय का सेवन करना चाहिए जिसमें दूद और चीनी की जगे अद्रक, नीबू, इलाइची, दाल चीनी आदिका इस्तमाल किया जा सकता है दोस्तो आप समझ ये कि हरवल टी एंटी ओक्सिडेंट से भरपूर होती है और आप इसको आराम से 2-3 बार पी सकते हैं तो दोस्तो डाइबिटीज में लेमन ग्रास टी भी पी जा सकती है आप 2-3 बार लेमन ग्रास टी आराम से पी सकते हैं तो दोस्तो आज के लिए इतना ही और वीडियो देखने के लिए धन्यवाद आज दी गई जानकारी अगर आपको पसंद आई हो तो प्लीज हमें लाइक और शेयर जरूर कीजेगा और अगर आप हमारी चैनल पर नए हैं तो प्लीज हमें सब्सक्राइब भी करें धन्यवा कि दुट सब्सक्राइब आप तीज जरूए इतना ही अगरे रिए्ञाद ऋटस्वार आपको जासर आपको झालावाद करें ला थार आपको प्लीज हमें लार के लोगको आपको के लिए अमारी भी उमें इतना हैं लिएको क्रदory कर दे। सरनाह ऐड़ जेह ऎएको पूड